So welcome back to our channel guys. आज के इस video में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने गूगल प्ले स्टोर के पेमेंट मेथड से अपनी UPI id को डिलीट कैसे कर सकते हो दोस्तों। तो अगर आप भी अपने गूगल प्ले स्टोर के पेमेंट मेथड से अपनी UPI id को डिलीट करना चाह रहे हो तो ये video आप बिल्कुल भी स्किप मत करना। इस video में मैं आपको दिखा दूंगा कि आप अपने गूगल प्ले स्टोर के पेमेंट मेथड से अपने UPI id को डिलीट कैसे कर सकते हो। सो दोस्तों, डिलीट करने के लिए आप अपने प्ले स्टोर को कर लीजिएगा ओपन। ओपन करने के बाद आपको सबसे ऊपर राइट साइड में आपकी प्रोफाइल का लोगो मिल जाएगा, आप इस पर क्लिक कर दीजिएगा। इस पर क्लिक करने के बाद आपको थर्ड नंबर पे एक ऑप्शन मिल जाएगा पेमेंट एंड सब्सक्रिप्शन का, आप इस पर क्लिक कर दीजिएगा। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों सबसे ऊपर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा पेमेंट मेथड का, आप इस पर क्लिक कर दीजिएगा। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके पेमेंट मेथड जो हैं वो ओपन हो जाएंगे। यहाँ पे आपको शो हो जाएगी आपने जितनी ईमेल आईडी अपने गूगल प्ले स्टोर के पेमेंट मेथड में ऐड किया होगा। दोस्तों मान लीजिए मैं ये वाली अपनी UPI id को गूगल प्ले स्टोर के पेमेंट मेथड से डिलीट करना चाह रहा हूं, तो इसके लिए मुझे सबसे नीचे जाना होगा। उसके बाद मुझे यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाएगा मोर पेमेंट मेथड का, आप इस पर क्लिक कर देना डिलीट करने के लिए। दोस्तों ओपन होने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस तो होगा। उसके बाद आपको इसमें अपनी वो वाली ईमेल आईडी लॉगिन कर लेनी है जो आपके गूगल प्ले स्टोर में लॉगिन है, जिसमें आप अपनी UPI id को डिलीट करना चाह रहे हो। सेम वही वाली ईमेल आईडी यहाँ पे आप अपना लॉगिन कर लीजिएगा। अब दोस्तों ईमेल आईडी लॉगिन होने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस शो होगा। अब यहां से आपको अपनी पेमेंट मेथड वाली UPI id को डिलीट करने के लिए थोड़ा नीचे चले जाना होगा। उसके बाद यहां पे आपको सारी UPI id शो हो जाएंगी जो जो आपने अपने गूगल प्ले स्टोर के पेमेंट मेथड में ऐड किया होगा। अब दोस्तों ये वाली UPI id मान लीजिए मुझे डिलीट करनी है अपने गूगल प्ले स्टोर के पेमेंट मेथड से, तो मैं यहाँ पे क्लिक कर दूंगा रिमूव वाले ऑप्शन पे। मैं इस पर जैसे ही क्लिक करता हूँ दोस्तों, उसके बाद यहाँ पे एक ऑप्शन आ जाएगा रिमूव पेमेंट मेथड का, यहाँ पे आप क्लिक कर दीजिएगा रिमूव पे। इस पे आप जैसे ही क्लिक करोगे दोस्तों, उसके बाद आपके गूगल प्ले स्टोर के पेमेंट मेथड से वो वाली ईमेल आईडी सक्सेसफुली डिलीट हो जाएगी, रिमूव हो जाएगी। अब दोस्तों मैं आपको बैक करके दिखा देता हूं कि मेरे प्ले स्टोर से वो वाली UPI id जो है वो डिलीट हुई कि नहीं हुई। तो मैं आपको सबसे पहले आप जो है वो दिखा देता हूं। तो मैं यहाँ पे फिर से पेमेंट मेथड ओपन करता हूं। उसके बाद आप लोग यहाँ पे देख सकते हो मेरी वो वाली UPI id जो है यहाँ पे बिल्कुल शो नहीं हो रही है, मतलब कि मेरी वो वाली UPI id जो है वो यहाँ से डिलीट हो चुकी है। तो दोस्तों ऐसे करके आप अपने गूगल प्ले स्टोर के पेमेंट मेथड से अपनी UPI id को डिलीट कर सकते हो। I hope आप करना जान गए होंगे। अगर आपको ये video pasand आई हो तो प्लीज़ यार video को लाइक करना और साथ ही हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि मैं आपको इस चैनल पे ऐसे ही वीडियोस जो है देता रहता हूं। फिलहाल आज की इस video में इतना ही, मिलते हैं अगली video में एक और नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, लव you all.